नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज हम जानेंगे एकादशी व्रत की महत्वता और उसकी कथा। जैसा कि पंच महाव्रतों में एक व्रत एकादशी माना जाता है और वर्ष में 24 एकादशियां होती हैं और हर एकादशी का अपना एक अलग महत्व होता है। तो आज हम इस वीडियो में आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी व्रत कथा सुनेंगे। और दोस्तों, एकादशी व्रत का बहुत ही महत्व होता है और हर मनुष्य को एकादशी व्रत करना चाहिए। एकादशी व्रत करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है, शारीरिक कष्टों से छुटकारा मिलता है और अंत समय यानी मृत्यु के समय श्री हरि विष्णु की कृपा से हमें बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। तो इसलिए एकादशी का व्रत करना सर्वोत्तम माना जाता है। आइए जानते हैं आषाढ़ मास की योगिनी एकादशी व्रत कथा और उसकी महत्वता। युधिष्ठिर ने पूछा, हे मधुसूदन, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या महात्म है और क्या नाम है, आप हमें बताने का कृपा करें। श्री कृष्ण जी ने कहा, हे युधिष्ठिर, आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष एकादशी का नाम योगिनी है और यह त्रिलोक में प्रमुख एकादशी है। हे युधिष्ठिर, अब मैं तुमसे पापनाशनी पुराण की कथा कहता हूँ और उसे ध्यान पूर्वक सुनो। कुबेर नाम का राजा अलका नगरी का स्वामी था। वह राजा शिव शंकर श्री भूतनाथ की पूजा में सर्वथा ही मगन रहता था। पूजा के हेतु पुष्प लाने वाले पुरुष का नाम हेममाली था। उसकी पत्नी का नाम विशाला था और वह अत्यंत ही सुंदर थी। एक समय बागीचे से पुष्प न लाकर वह अपनी स्त्री की मोह में पड़कर घर में ही रुक गया। इधर महाराज कुबेर देवगृह में पूजन कर रहे थे। दोपहर का समय हो गया। राजा हेममाली का इंतजार ही कर रहे थे, परंतु हेममाली अपनी पत्नी के साथ अपने घर में रास विहार में लिप्त था और उसे पुष्पों का ध्यान भी न था। अधिक समय बीत जाने पर यक्षराज कुबेर ने अपने सेवकों से कहा, तुम लोग पता लगाओ कि हेममाली इतना समय व्यतीत हो जाने पर क्यों नहीं आया। इस तरह से राजा के क्रोध भरे वचनों को सुनकर सेवकों ने कहा, हे महाराज, हेममाली अत्यंत ही कामी पुरुष है। वह अपनी पत्नी के साथ अपने घर में आनंद विहार कर रहा है। सेवकों के वचन को सुनकर राजा को और भी अधिक क्रोध आया और उन्हें तुरंत बुलाने का आदेश दे दिया। उधर हेममाली को भी अपना दोष ज्ञात हो गया और वह भय से कांपता हुआ राजा के दरबार में आया।
उसे देखकर राजा ने कहा, हे पापी, तूने शिव का अनादर किया, अतः तू यहाँ रहने लायक नहीं है। तू मृत्यु लोक में जाकर स्त्री रहित कुष्ठ रोगी का जीवन यापन कर। राजा के मुख से ऐसे वचन निकलते ही वह अपने स्थान से नीचे चला गया और कुष्ठ रोगी होकर अत्यंत ही कष्टपूर्ण जीवन यापन करने लगा। परंतु ऐसी दशा में भी शिव शंकर के प्रभाव से उसके प्राचीन स्मृति नष्ट न हुई। उसे सभी चीजें ज्ञात थीं और वह कष्टों से पीड़ित अपने पूर्व कर्मों का स्मरण करते हुए विंध्याचल पर्वत की ओर गया। वहां पर वह श्री मार्कंडेय मुनि जी से साक्षात्कार हो गया। उसने अत्यंत नम्रता पूर्वक उन्हें प्रणाम किया। उनके आश्रम में एक किनारे बैठ गया। जब मार्कंडेय मुनि ने उसे अत्यंत पीड़ित अवस्था में देखा तो दया के वशीभूत होकर उन्होंने अपने पास बुलाया और पूछा, किस कारण से इस तरह के कष्टों को प्राप्त हुए हो? मुनि के प्रेम भरे वचनों को सुनकर उसने अपनी पूर्व संपूर्ण व्यथा को कह सुनाया और हाथ जोड़कर प्रार्थना करी, हे मुनि, मुझे कोई ऐसा उपाय बताएं जिससे मैं इस कष्ट से निवृत्त हो जाऊं, अर्थात कष्ट मुक्त हो जाऊं और पहले की तरह सुंदर और आकर्षक हो जाऊं। ऐसा सुनकर मार्कंडेय मुनि ने कहा, मैं तुमसे एक ऐसा व्रत बताता हूँ, उसे ध्यान पूर्वक सुनो। आषाढ़ मास की कृष्ण पक्ष की योगिनी एकादशी का व्रत करो। उसके प्रभाव से यह कष्ट और शरीर का कुष्ठ रोग निवृत्त हो जाएगा। इस तरह से मुनि के वचनों को सुनकर उसने भक्ति पूर्वक उन्हें प्रणाम किया और अत्यंत ही आनंदित होकर यह योगिनी नामक एकादशी का व्रत और पूजन किया। पश्चात व्रतों के प्रभाव से वह सभी रोगों एवं कष्टों से मुक्त होकर सुंदर स्वरूपवान बन गया। हे राजन, इस प्रकार से यह महत्व प्रदान करने वाला व्रत अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो फल प्राप्त होता है, वही फल इस योगिनी नामक व्रत करने से होता है। इसलिए यह व्रत सभी मनुष्यों को करना चाहिए। तो यह थी योगिनी एकादशी व्रत कथा। यदि आप एकादशी व्रत करने में सक्षम नहीं हैं, किसी कारणवश, शारीरिक कष्टों के कारण, तब आप इसे मानसिक रूप से भी एकादशी का व्रत कर सकते हैं। जैसे कि इस दिन आप प्याज, लहसुन आदि का सेवन ना करें, चावल का सेवन ना करें। मानसिक रूप से श्री हरि विष्णु का मनन करें, चोरी चुगली आदि ना करें। पूरा दिन श्री हरि विष्णु का मनन करते रहें, उनके मंत्रों का उच्चारण करके भी आप श्री हरि विष्णु की कृपा प्राप्त कर सकते हैं और मानसिक रूप से एकादशी का व्रत कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। हरे कृष्णा।